Hello everyone, welcome back to your own channel Scientia. आप लोग जानते ही हैं कि हमने Environmental Studies की सीरीज़ स्टार्ट की हुई है। अगर आप लोग भी कोई भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं जिसमें इन्वायरमेंटल स्टडी और साइंस का रोल है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। आ, आज हम क्या है कंटिन्यू करते हैं हमारी सीरीज़ को। हम क्या है थ्री चैप्टर क्या है कंप्लीट कर चुके हैं। हमारा सिलेबस, अवर सराउंडिंग चैप्टर जो है, ठीक है, वाटर चैप्टर और नेचुरल रिसोर्सेज आपके थ्री कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम हमारा नेक्स्ट चैप्टर कंटिन्यू करेंगे, दैट इज़ एयर। आज हम बात करेंगे एयर के बारे में। हम क्या है नेचुरल रिसोर्सेज चैप्टर में भी थोड़ा बहुत स्टडी कर चुके हैं कि जो एयर है वो हमारी एक नेचुरल रिसोर्स है। क्लियर है? ये क्या है, बहुत सारी गैसेस से बनी हुई है जिसके वजह से ही हमारी लाइफ पॉसिबल है। कहाँ पे? अर्थ पे, क्योंकि इसमें क्या है ऑक्सीजन प्रेजेंट है। हम ऑक्सीजन के बिना क्या है सरवाइव नहीं कर पाते। आप लोग जानते हैं कि हम वाटर के बिना एक दिन सरवाइव कर सकते हैं, ठीक है जी। मीन्स ड्रिंकिंग की बात करती हूँ, पीने की बात करती हूँ। वैसे तो लाइफ पॉसिबल ही नहीं है वाटर के बिना, ठीक है जी। हम फूड के बिना टू डेज़ रह सकते हैं, बट हम ऑक्सीजन के बिना एक दिन क्या एक मिनट भी नहीं रह सकते, क्योंकि हम क्या है ब्रीथ करते हैं। ऑक्सीजन क्या है टेक इन करते हैं, टेक इन करते हैं और क्या है कार्बन डाइऑक्साइड क्या है हम रिमूव करते हैं, ठीक है जी। इसी को कंटिन्यू करते हुए नेक्स्ट देखते हैं हमारे चैप्टर के बारे में। एयर, एयर क्या है इसके बारे में पढ़ेंगे। मैंने अभी बताया कि मिक्सचर ऑफ गैसेस है, बट कहाँ ये क्या है अर्थ के अराउंड है। हमारी जो अर्थ के बाहर वाली ये जो लेयर है इसको क्या बोलते हैं हम, एटमॉस्फेयर। क्या बोलते हैं हम, एटमॉस्फेयर। ये बहुत बड़ा ब्लैंकेट है एयर का, इसमें बहुत सारी गैसेस हैं, ठीक है जी। कौन कौन सी, carbon dioxide, nitrogen, oxygen, many other. और कौन कौन सी, जैसे वाटर वेपर्स, आर्गन, ये बहुत सारी गैसेस क्या हैं इसमें प्रेजेंट है। क्लियर है? आगे देखते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर बहुत इंपॉर्टेंट, मींस मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। इसमें से क्वेश्चन आपको आ ही जाते हैं, तो एक एक लेयर को ठीक है ध्यान से सुनिएगा ताकि जो आपका क्वेश्चन क्या है अच्छे से क्लियर हो सके। पहले बात करते हैं हम ट्रोपोस्फियर की, जो हमारी फर्स्ट लेयर है। ट्रोपोस्फियर क्या है, लोएस्ट पार्ट है हमारे एटमॉस्फेयर का, लोएस्ट पार्ट है, ठीक है जी। इसमें क्या है हमारे क्लाउड्स, वेदर, ये सब इंक्लूड है। एरोप्लेन मूव करना, रेन, जैसे डायग्राम में आपको दिखाया हुआ है। सेकंड लेयर कौन सी है, स्ट्रेटोस्फियर। स्ट्रेटोस्फियर क्या है, सेकंड लेयर है, जिसमें क्या है ओजोन लेयर प्रेजेंट है। अब ओजोन लेयर क्या है, देखिए, जो ओजोन लेयर है ये हमें यूवी रेज से प्रोटेक्ट करती है। कौन सी रेज से? यूवी रेज से, जो क्या है अर्थ पे किसकी वजह से आती है? सन की वजह से। बट ओजोन लेयर की प्रेजेंस की वजह से ये अर्थ पे नहीं पहुँच पाती, ठीक है। अगर ओजोन लेयर ना होती तो हमारी लाइफ पॉसिबल ही नहीं थी। बहुत सारी क्या है डिसीजेज फैल रही हैं। क्यों फैल रही हैं? क्योंकि ओजोन लेयर में क्या है एक छोटा सा होल पाया गया है, ठीक है जी। क्यों हुआ है ये होल? ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। ये आगे हम क्या है रीड करेंगे अच्छे से। फर्स्टली हम बात कर लें इन लेयर्स के बारे में। ओजोन लेयर में क्या है, यूवी रेज से हमें प्रोटेक्ट करने की क्या है कैपेबिलिटी होती है। नेक्स्ट जो थर्ड लेयर है वो कौन सी है? मीजोस्फीयर। मीजोस्फीयर क्या है हमारी थर्ड लेयर है। इसमें क्या प्रेजेंट है? जो क्या है मिनिमम टेम्परेचर, इसका क्या कितना होता है? माइनस नाइन्टी डिग्री सेल्सियस। इसमें क्या है टेम्परेचर क्या है डिक्रीज करता है, किसकी, किसके साथ साथ? हाइट के साथ साथ। जैसे ही हम ऊपर जाते हैं तो मीजोस्फीयर में क्या है टेम्परेचर डिक्रीज कर जाता है, ठीक है। जो आपकी स्ट्रेटोस्फीयर थी ये कितनी थी? 50 किलोमीटर अबव थी। स्ट्रेटोस्फीयर हमारी कितनी थी? 50 किलोमीटर अबव, ठीक है जी। नेक्स्ट क्या है थर्मोस्फीयर की बात करेंगे। थर्मोस्फीयर जो कि फोर्थ लेयर कह सकते हैं इसको, जिसमें क्या है टेम्परेचर अब इंक्रीज करेगा, किसके साथ साथ? हाइट के साथ साथ। क्यों टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है? अब्जॉर्प्शन ऑफ एक्सरेज। बहुत सारी रेज होती हैं, आपने रीड भी की होंगी, बट यहाँ पे क्या है एक्सरे की अब्जॉर्प्शन की वजह से यहाँ पे टेम्परेचर क्या है इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है जी। नेक्स्ट हमारी आउटर लेयर है एक्सोस्फीयर। वेट कलर चेंज कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारी जो लास्ट लेयर है आउटर लेयर है एक्सोस्फीयर है हमारी, ये क्या है 500 किलोमीटर अबव है, ठीक है जी। कितनी? 500। स्ट्रेटोस्फीयर कितनी थी? 50 किलोमीटर, ये कितनी है? 500 किलोमीटर। इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं? मेनली ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन, ठीक है जी। इसमें क्या क्या प्रेजेंट होता है? ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन। ये क्या है आपकी पूरी स्ट्रक्चर है एटमॉस्फेयर का, मींस लेयर्स हैं, फाइव लेयर्स हैं। एक बार मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ, सभी को क्लियर कर ले पहले, थोड़ा सा वेट कीजिए।
अगर कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए सो that मुझे भी पता चले। ठीक है जी। सबसे पहले बात करते हैं ट्रोपोस्फियर की। ये जो हमारी क्या है, फर्स्ट लेयर है, ठीक है, लोएस्ट पार्ट एटमॉस्फेयर का, जहाँ पे हम सरवाइव करते हैं, रह रहे हैं। यहाँ पे क्लाउड, रेन, वेदर, एरोप्लेन, ठीक है जी। सेकंड क्या है, स्ट्रेटोस्फियर, जिसमें ओजोन लेयर प्रेजेंट है। ये 50 किलोमीटर अपवर्ड है, 50 किलोमीटर क्या है, अपवर्ड है, ठीक है। यहाँ पे ओजोन लेयर है जो यूवी रेज से प्रोटेक्ट करती है, बहुत ही हार्मफुल रेज है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्या है, मीजोस्फियर, जो थर्ड लेयर है, वहाँ पे टेम्परेचर डिक्रीज करता है हाइट की वजह से, ठीक है। थर्मोस्फीयर में टेम्परेचर इंक्रीज करता है अगेन, किसकी वजह से, हाइट की वजह से, बट एक्सरे यहाँ पे क्या है, अब्जॉर्ब करता है ये जो लेयर है। नेक्स्ट हमारी बाहर वाली लेयर कौन सी है, एक्सोस्फीयर, जो 500 किलोमीटर अबव है, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन प्रेजेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं हमारी, हमारे क्या है, बहुत सारी गैसेज हैं उनके बारे में। नाइट्रोजन 78 पर, परसेंट प्रेजेंट है, ऑक्सीजन 21% ओवरऑल बोल देते हैं। ये क्या है, जो बहुत ही कम अमाउंट में गैसेस प्रेजेंट है, बट जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये डे बाय डे क्या है, इंक्रीज हो रही है, जिसकी वजह से क्या है, ग्लोबल वार्मिंग भी हो रही है। ये आगे बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे नाइट्रोजन। ये क्या है, प्लेंटीफुल गैस है, मीन्स इसकी बहुत ज़्यादा अमाउंट में हमें ज़रूरत पड़ती है। प्लांट्स नीड, सॉरी यहाँ पे नाइट्रोजन ही आएगा, ठीक है। प्लांट्स को क्या है, नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है जी। बट ये डायरेक्टली नहीं लेते, ये विद थ्रू सोयल लेते हैं। किसकी हेल्प से लेते हैं, सोयल की हेल्प से लेते हैं, ठीक है। राइजोबियम नाम का एक बैक्टीरिया होता है जो क्या है, नाइट्रोजन को कन्वर्ट करके प्लांट तक पहुंचाने का काम करता है। जैसे हम सरवाइव करते हैं तो कभी-कभी हम ऑक्सीजन के साथ नाइट्रोजन भी क्या है, अपने बॉडी के अंदर ले लेते हैं, मींस टेक इन कर लेते हैं। बट बाद में क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ वो क्या है, ऑटोमेटिकली हमारी बॉडी से रिलीज़ हो जाती है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्या है, हम बात करेंगे ऑक्सीजन के बारे में। ऑक्सीजन सेकंड अबंडेंट गैस है, ठीक है, जिसकी वजह से हम क्या है, अर्थ पर सरवाइव कर पा रहे हैं। ये पहले भी बात हो चुकी है। ऑक्सीजन के बिना लाइफ पॉसिबल ही नहीं है। हम क्या है, ब्रीथ करते हैं, सांस लेते हैं, तो टेक इन कौन सी गैस करते हैं, ऑक्सीजन। ये क्वेश्चन भी बन जाता है कि कभी-कभी कि हम कौन सी गैस टेक इन करते हैं, ऑक्सीजन, और टेक आउट कौन सी, मतलब बाहर कौन सी छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, और लेते कौन सी हैं, ऑक्सीजन गैस, ठीक है जी। ये हमारे ब्लड के साथ क्या है, मिक्स हो जाती है अच्छे से। नेक्स्ट थर्ड कौन सी गैस है, carbon dioxide. Carbon dioxide plants के लिए सर्वाइव के लिए ज़रूरी है। जैसे हम लोग क्या है, ऑक्सीजन गैस लेते हैं सर्वाइव करने के लिए, वैसे ही जो प्लांट्स है वो कौन सी गैस लेते हैं, carbon dioxide gas. Carbon dioxide जैसे हम लास्ट लेक्चर में बात कर चुके हैं फोटोसिंथेसिस के बारे में। उसमें क्या था, वेट मैं बता देती हूँ अभी, कि प्लांट्स खाना बनाते हैं किसकी हेल्प से, कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से, वाटर की हेल्प से, सनलाइट की प्रेजेंस में, ठीक है। वो अपना क्या बनाते हैं, फूड प्रिपेयर करते हैं और साथ में क्या प्रिपेयर करते हैं, ऑक्सीजन, ठीक है जी। तो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड तभी सरवाइव करेंगे अगर उनके पास फूड होएगा, अगर फूड ही नहीं होगा तो वो सरवाइव कैसे करेंगे। तो ये उनके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्या है, गैस है, ठीक है जी। और भी बहुत सारे यूजेस हैं, बट हम कहते हैं ना excess of everything is bad, हर चीज़ अगर ज़्यादा अमाउंट में हो जाए तो वो बुरी है। कार्बन डाइऑक्साइड के मामले में भी हम यही कह सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं ग्लोबल वार्मिंग की। कार्बन डाइऑक्साइड की अमाउंट क्या है, डे बाय डे इंक्रीज हो रही है। इसका सबसे मेन रीज़न और फर्स्ट रीज़न है deforestation, that means cutting of plants. आप लोग जानते ही हैं कि प्लांट्स में बहुत ज़्यादा कमी आ रही है। प्लांट्स की कमी होने की वजह से जो बैलेंस है ना गैसेस का, वो बिगड़ रहा है। अब देखिए, मैंने अभी बताया कि कार्बन डाइऑक्साइड टेक इन कौन करता है, प्लांट्स। बट अगर प्लांट्स ही नहीं होंगे तो वो टेक इन ईजिली नहीं कर पाएंगे, ठीक है जी, जिसकी वजह से इसका लेवल क्या है, बढ़ रहा है। और क्या है, ये जो सी एफ सी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये किस में से रिलीज़ होती है, ए सी, घरों में होते हैं जो, sorry wait, AC, refrigerator, refrigerator उसमें से भी, ठीक है। ये जो बहुत हार्मफुल गैसेस हैं, फैक्ट्रीज़ का स्मोक, पेट्रोल और इंजन मीन्स जो हमारे कार है, स्कूटर है, ठीक है जी, कोई भी चीज़ है जिससे हम ट्रैवल करते हैं, मीन्स जिसमें पेट्रोल का यूज़ होता है, जिसमें से स्मोक आता है, उससे क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड की जो अमाउंट है वो बढ़ रही है, जिसकी वजह से क्या हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग, गर्मी बढ़ रही है। इसका एक सीधा सा एग्जांपल हम अब आजकल देख ही रहे हैं। देखो फेब्रुअरी चल रही है, आज लास्ट डेट है ट्वेंटी एट, ठीक है जी। तो पहले तो आज हैप्पी साइंस डे। तो क्या है आज हम क्या बात कर रहे थे, देखो गर्मी आज से स्टार्ट होगी, दो तीन दिन से, पिछले लास्ट टू थ्री डे से कितनी गर्मी है। पहले गर्मी कब आती थी, अप्रैल मई, अब देखिए कितनी जल्दी गर्मी आ रही है। तो मेन रीज़न क्या है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रही है, जिसकी वजह से गर्मी जल्दी आ रही है। सर्दी जो विंटर सीज़न है वो बहुत ही कम टाइम के लिए रह गया, मीन्स टू मंथ्स के लिए मिनिमम, ठीक है जी, थ्री मंथ्स के लिए कभी कभी तो मीन्स थ्री के आसपास, बट जो समर है वो कितने मंथ्स चलती है, ठीक है जी। तो लॉन्ग कौन है? जो हमारी समर है। किसकी वजह से हो रहा है? ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, क्योंकि गर्मी क्या है, बढ़ रही है। ये बहुत अच्छी एग्जाम्पल थी अगर आपको समझ आई हो, ठीक है जी। नेक्स्ट हम बात करते हैं विंड। ये देखिए विंड क्या होती है? मूवमेंट ऑफ एयर। जब एयर मूव करती है, मतलब एयर थोड़ी स्पीड पकड़ती है, हाई टू लो प्रेशर, हमारे अर्थ का जो हाई टू लो प्रेशर का जो एरिया है उसमें से जो मूवमेंट होती है, जो हवा चलती है, उसको क्या बोलते हैं हम? विंड बोलते हैं, ठीक है। इससे ही क्या बनते हैं हमारे वेदर एंड क्लाइमेट। किस पे डिपेंड करते हैं? मेनली विंड पे। अब देखिए कल हमने बात की थी वाटर साइकिल की, ठीक है, वाटर वाले चैप्टर में। उसमें क्या था कि क्लाउड्स क्या एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे तभी बारिश होगी। किसकी वजह से जाते हैं? एयर की वजह से मूवमेंट हो रही है, ठीक है। तो ये हेल्प किस में करते हैं? वेदर एंड क्लाइमेट में। अब ये वेदर एंड क्लाइमेट, वेदर क्या है? शॉर्ट टर्म, जो क्या है जल्दी चेंज हो जाए, ठीक है। अब देखिए कभी तो ऐसे होता है ना, सुबह तो इतनी गर्मी, शाम को बारिश पड़ जाए रात को, तो ये क्या है? वेदर है, ठीक है जी। बट जो क्लाइमेट है ये लॉन्ग टर्म है, जो काफ़ी लंबे समय के लिए चले, जैसे summer, winter means season, season कह सकते हैं। बट जो वेदर है वो किसकी बात हो रही है? टाइम टू टाइम। अब वेदर को इफेक्ट कौन करता है? वेदर को इफेक्ट करता है टेम्परेचर, यहाँ पे लिख देते हैं टेम्परेचर, इससे क्वेश्चन बन जाते हैं कई बार। प्रेशर, ह्यूमिडिटी। अब ह्यूमिडिटी क्या है? ह्यूमिडिटी का मतलब है पानी की नमी हमारे एटमॉस्फेयर में, ठीक है जी। विंड, हवा कितनी स्पीड में चल रही है, ठीक है, जो रेन लाने में हेल्पफुल है। अब बात करते हैं जो क्लाइमेट है, क्लाइमेट किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे। क्लाइमेट किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे, ये भी टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। सनशाइन मीन्स धूप, गर्मी, विंड, ठीक है जी, इन सब पे क्या है डिपेंड करते हैं ये सारी चीज़ें। तो आपको आई होप एयर चैप्टर क्या है समझ आ गया होगा अच्छे से। इसमें से भी क्वेश्चन बन जाते हैं, मेनली ओजोन लेयर, ये जो हमारे हमने क्या है फाइव लेयर्स रीड की हैं, किसके बारे, स्ट्रेटोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर, मीजोस्फीयर, ठीक है जी, इन पे क्या है क्वेश्चन बन जाते हैं। वेदर एंड क्लाइमेट पता होना चाहिए, शॉर्ट टर्म कौन सी है, ओजोन लेयर के बारे में पता होना चाहिए, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, इन सब के बेस्ड क्या है क्वेश्चन आ जाते हैं। तो आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा।
Thank you so much. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। अगर आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं मुझसे। Thank you, have a nice day.